नमस्कार आप देख रहे हैं खमासार.com मैं हूँ आपके साथ दिक्षभ हन्तिया आप सभी चानते हैं कि अमेरिका चीन के बीच ट्रैड बॉर लगाता चारी है अगर यह इसी तरह से चलता रहा तो एक बार फिर वैश्विक मंदी चाह सकती है और पूरी दुनिया की एकोनोमी मिला कर लगभग 585 अरब डॉलर का भारी रुकसान हो सकता है जी हाँ, अमेरिके राश्पते डोनाल्ड ट्रम पिछले हफते चीन के साथ ट्रैड बॉर खत्म करने की पहल कर चुके हैं और दोनों देश एक बार फिर बागचीत से मुद्दा सुलजाने की कोशेश शुरू करने जा रहे हैं ये तो पता नहीं ये ट्रैड बॉर खत्म हो गी या नहीं लेकिन ट्रैड बॉर के चलते ग्लोबल मंदी आ रही है और दुनिया के प्रमुख देश, ब्रिटन, जर्मनी, रूस, सिंगापूर और ब्राजील मंदी की कगार पर आ गये हैं या कहें कि मंदी की चपेट में आ चुके हैं एक सर्वे की अनुसार 34 एकोनोमिस्ट का यही कहना है कि अगला नंबर अमेरिका का रहने वाला है और अमेरिका भी मंदी की चपेट में आने वाला है अमेरिका की अर्थिवस्था जस्तर से सुस्त बढ़ती जा रही है उसकी वज़़से वो 2021 में मंदी की चपेट में आ सकता है और व्यापारिक शेतरों की अनिष्टिता से दुनिया के लिए भारी मंदी चा सकती है और इसके चलते GDP में 585 अरब डॉलर की गिरावट आ सकती है रिपोर्ट में बताया गया है कि अमेरिका की सरकार मौदरिक नीती के जटके कम तो कर सकती है लेकिन इसे पूरी तरह से बचा नहीं जा सकता है तो अगर अमेरिका और चीन की ये ट्राइड बॉल जारी रहती है तो इन दोनों देशों के साथ साथ तमाम अन्य देशों को भी मंदी का सर जेड़ना होगा और आर्थिक नुकसान उठाना बड़ेगा और अगर पूरी दुनिया की बात की जाए तो पूरी दुनिया की एकोनोमिक मिला कर लगभग 585 अरब डॉलर का भारे नुकसान हो सकता है